Press the bell icon on the YouTube app to never miss a video from newslaundry.
नमस्कार, ये है न्यूज़ लॉन्ड्री पॉडकास्ट और आप सुन रहे हैं एनएल चर्चा।
नमस्कार, मैं हूँ अतुल चौरसिया। आपका खर्चा, आपकी चर्चा हफ्ता दर हफ्ता। हम एक बार फिर से लेकर आए हैं न्यूज़ लॉन्ड्री का हिंदी पॉडकास्ट एनएल चर्चा। आज हमारे साथ दो खास मेहमान हैं। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार और लेखक अनिल यादव हैं। अनिल जी, आपका स्वागत है चर्चा में।
धन्यवाद।
और इसके अलावा हमारे साथ बीबीसी की वुमेन्स अफेयर की पत्रकार दिव्या आर्य हैं। दिव्या जी, आपका भी स्वागत है।
बहुत शुक्रिया।
इसके अलावा हमारे साथ हमारे न्यूज़ लॉन्ड्री के स्तंभकार आनंद वर्धन है। आनंद, आपका भी स्वागत है।
नमस्कार।
आज की चर्चा हम शुरू करें उससे पहले हम सरसरी तौर पर आज के जो विषय हैं उनके बारे में अपने श्रोताओं को एक बार जल्दी से बता देते हैं। एक बीबीसी की की रिसर्च आई है जिस पर कि हम चर्चा करेंगे और उस पर बात करने के लिए हमारे साथ दिव्या भी हैं जो कि पोर्न जो वेबसाइट्स हैं और पोर्न जो वीडियो हैं उनके जो प्रभाव हैं जो पढ़ने वाले समाज के ऊपर और उसके जो अलग अलग तरह के असर हैं उस पर ये रिसर्च है। तो इस पर हम दिव्या से बात करेंगे, इसके कई पहलुओं के बारे में इनसे जानकारी लेंगे और इसके अलावा पैनल की भी राय जानेंगे। इसमें सेक्स एजुकेशन भी एक मुद्दा है जिस पर हम बात करेंगे। इसके अलावा सीबीआई के वाले मामले में अभी भी विवाद चल रहा है। जस्टिस सीकरी जिन्होंने कि सिलेक्शन पैनल में उनको बाहर के, आलोक वर्मा को बाहर किए जाने के निर्णय में सहमति जताई थी प्रधानमंत्री से, इस मामले में भी डेवलपमेंट अभी जारी है। इसके अलावा एक बड़ी खबर द कैरवान की स्टोरी पत्रिका की तरफ से आई है जो कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल के बेटे से जुड़ी हुई है और ये काले धन और उससे जुड़ा मसला है, तो इस पर भी हम बात करेंगे। और साथ में उत्तर प्रदेश में एक बड़ा जो पॉलिटिकल चेंज हुआ है समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी बहुजन समाज पार्टी के अलायंस का, इस पर भी इसके नतीजों, इसके निहितार्थ और तमाम चीज़ों की चर्चा करेंगे। तो हम अपने कार्यक्रम की शुरुआत सबसे पहले दिव्या की जो रिपोर्ट है, इन्वेस्टिगेशन है, उससे ही करते हैं, जो कि पोर्न इंडस्ट्री के ऊपर है, पोर्न के कल्चर के ऊपर है और किस तरह से पोर्न का असर जो है वो हिंदुस्तान में के युवाओं के ऊपर, यहाँ के समाज के ऊपर पड़ रहा है और क्या उसका महिलाओं के साथ होने वाली हिंसा या उसके उनके साथ होने वाली जो जो ज़ोर ज़बरदस्ती है उससे इसका कोई संबंध है, उसी से करेंगे। तो दिव्या, थोड़ा सा संक्षेप में आप अपनी पूरी जो रिपोर्ट है उसके बारे में हमें बताएं कि इसके एक तो इसका विचार कहाँ से आया और इसके इसके जो जो जुड़े मेजर आपके जो फाइंडिंग्स थी जो आपको मिले रिपोर्ट के दौरान, जिन लोगों से बातचीत में जो निष्कर्ष निकले, उसका क्या संक्षेप में सार मुझे थोड़ा सा बताएं हमारे श्रोताओं को।
हमारी रिपोर्ट जो आपने B B C Hindi dot com पर एक लेख के तौर पे पढ़ी, वो एक एक घंटे की रेडियो डॉक्यूमेंट्री के तौर पर अंग्रेज़ी और हिंदी में बीबीसी के रेडियो पर गई थी। और इसकी शुरुआत एक ऐसे वीडियो से हुई जो मेरे पास मेरे एक व्हाट्सएप ग्रुप से आया, जिसमें बहुत सारे समाज सेवी और जर्नलिस्ट थे, जिसमें एक लड़की के कपड़े फाड़ने की कोशिश की जा रही थी बिहार के एक गाँव में। और ये इकलौता ऐसा वीडियो नहीं था, उसके बाद ऐसे वीडियो आने का सिलसिला बना रहा जिसमें लड़कियों के साथ ज़बरदस्ती कहीं की जा रही है और उनकी सहमति के बिना वो वीडियो बना के भेजा जा रहा है। तो ये वीडियो और साथ में और बातचीत करने से ये सामने आया कि प्रोफेशनली शूट किए गए हिंसक सेक्स के, जिनको पोर्नोग्राफी कहा जाएगा, हिंसक पोर्नोग्राफी के वीडियो बड़ी मात्रा में शेयर हो रहे हैं, मोबाइल पे हो रहे हैं, क्योंकि मोबाइल ही इस वक्त सबका पसंदीदा माध्यम है। तो इस, इसकी तहकीकात करने की हमने सोची, इसकी पड़ताल की, और जब पड़ताल की तो एकदम सीधे तौर पे कोई इसका असर हो महिलाओं के खिलाफ हिंसा से, ये हमने नहीं पाया, जबकि हाई कोर्ट की एक ऑब्जर्वेशन है जिसके बाद सरकार को ये निर्देश दिया गया कि पॉन पर बैन लाया जाए। आ, लेकिन इससे उनके बर्ताव पर असर पड़ता है, ये खुद मर्दों ने हमें बताया और ख़ुद ये भी बताया कि कैसे जब उन्होंने बहुत साफ गोई से हमारे साथ पॉन की अपनी कंजम्पशन के बारे में बात की कि कैसे औरतों से जब वो संपर्क में आए तो उनका एक रियलाइजेशन भी हुआ अपने बिहेवियर के बारे में, कैसे वो औरतों को ऑब्जेक्टिफाई कर रहे हैं, सामान की तरह देख रहे हैं, सिर्फ शरीर के तौर पे उनका एक आंकलन कर रहे हैं, और कैसे वही बातचीत बदलाव की तरफ लेके गई।
हम्म।
और इसीलिए सिक्स सेक्स एजुकेशन के बारे में हमने काफ़ी पड़ताल की अपने पीस में।
ठीक बात। ठीक ठीक बात। मैं कहीं पढ़ रहा था अनिल जी की एक स्टोरी है उसी को कोट करना चाह रहा था मैं कि जो सेक्स एजुकेशन का मामला है हिंदुस्तानी समाज में वो बहुत ही मतलब एक टैबू जैसी चीज़ है, उसके सेक्स एजुकेशन को लेके ना तो कोई खुला ना तो कोई माहौल है, ना उसके लिए कोई एक्सेप्टेंस है। तो भारतीय समाज में जहाँ पे वो जो आपकी कहानी थी, एक लिखी छोटी सी कहीं स्टोरी थी या क्या कहानी थी जिसमें कि जो भारतीय समाज में जो बेसिक ट्रेनिंग होती है सेक्स एजुकेशन की, वो सड़क पर आम तौर पर चलते हुए जो कुत्तों के को देख के उससे ट्रेनिंग होती है, घरों में जो चिड़िया गौरैया कभी उस पर देख लिया तो उनके बीच के सेक्स से, इससे एक सोच समझ बनती है कि ये है जो कि सेक्स है।
हम्म हम्म।
इसके अलावा अब इस तरह के माहौल में आप लड़कियों की तो सेक्स ट्रेनिंग की बात ही छोड़ दीजिए कि उनको क्या एजुकेशन मिलती होगी। तो मैं जानना चाह रहा हूँ कि हिंदुस्तानी उस कॉन्टेक्स्ट में सेक्स एजुकेशन और जो वायलेंस का इसका पहलू है, उसमें दोनों में किस तरह से हम तालमेल या आगे की तरफ़ चीज़ें जाती हैं मिलके।
देखिए, हम लोग एक सोसाइटी के तौर पे एक बड़ी अजीब स्थिति में है कि हमारे यहाँ सेक्स एजुकेशन या सेक्स पे बातचीत को ही एक तरह से निगेट किया जाता है, हतोत्साहित किया जाता है। और दूसरी तरफ़ वो एक ऐसी नेचुरल, ऑर्गेनिक और नैसर्गिक चीज़ है कि उसके बिना उसके बारे में जानना, उसके बारे में सीखना पोर्न वीडियोस के ज़रिए शुरू हुआ है। मतलब हमारे सोसाइटी में जो इन चीज़ों पे बात करने के, इन चीज़ों के बारे में एजुकेट करने के जो चैनल्स थे, वो कब के बंद किए जा चुके और ये एक हिपोक्रेटिक बहुत पाखंडी और बहुत दोहरी मानदंडों वाले समाज में हमारा समाज बदल चुका है। लेकिन जो नई पीढ़ी है नए लोग हैं उनको जानना है तो वो पोर्न के ज़रिए ही सीख रहे हैं। लेकिन यहाँ आयरनी ये है कि पोर्न अनिवार्य तौर पे सैडिस्टिक होता है और वायोलेंट होता है। तो वो सेक्स के नाम पे सेक्स एजुकेशन के नाम पे जो सीख रहे हैं वो हिंसा सीख रहे हैं और परपीड़ा सीख रहे हैं। ये सब बहुत खतरनाक बात है। और इसमें जहाँ तक जो भूमिका हो सकती थी मतलब उन्हीं की भूमिका होगी स्वाभाविक तौर पे जो लोग सेक्स के बारे में सेक्स एजुकेशन के बारे में बात करना चाहते हैं इन इश्यूज को ओपन अप करना चाहते हैं। तो ऐसे में मीडिया की भूमिका बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। लेकिन हमारे मीडिया की जो भूमिका है वो भी वैसी ही है कि जैसे हमारी फ़िल्मों में पहले बलात्कार का विरोध या बलात्कार का बदला लेने के नाम पे बलात्कार दिखाया जाता था और एम ये रहता था कि उसको ऐसे पोर्ट्रे किया जाए कि हॉल में बलात्कार पे तालियाँ बजती थी बलात्कार के सीन पे और लोग बलात्कार का दृश्य देखने जाते थे। या फिर आ, मतलब हम जिस बुराई का जिस चीज़ का विरोध करने निकले हैं उसको ही इस तरह से बेचने लगते हैं कि हमारा असल मकसद ही खो जाता है। जैसे बीबीसी की जो स्टोरी है उससे पहले जो जीआईएफ बना हुआ है वो ऐसा दिखाता है एक सेंसेशनल कि जैसे ऊपर इंटरकोर्स का या रेप का कोई सीन चल रहा है। तो मैं इस पर यह सोचता हूँ कि जैसे न्यूज़ रूम में क्या प्रतिक्रिया हुई होगी इसको देख करके क्या सचमुच इस स्टोरी को जो लोग प्रेजेंट क्योंकि उसमें बहुत सारे लोग लगे होंगे रिपोर्टर इलस्ट्रेटर उसको कंसीव करने वाले प्रेजेंट करने वाले तो उनका इंटेंशन कितना ये होगा। हम्म। लेकिन क्रिटिसाइज़ करने से ज़्यादा मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो मीडिया का रवैया होना चाहिए कि पोर्न के आसपास ये जो हिंसा और सैडिज्म है इसको पोर्ट्रे करना होना चाहिए ना कि सिर्फ़ सूचना देना। हम्म। जैसे अगर हम पोर्न के बारे में ये बताएँ कि जो इस तरह की स्टोरीज कहीं नहीं आती कि जो पोर्न स्टार्स होते हैं जो जिन लोगों से ये पोर्न में एक्टिंग कराई जाती है उनकी कैसी ज़िंदगी होती है? वो लगभग सेक्स स्लेव्स होते हैं। उनको बहुत यांत्रिक तरीके से कभी कभी तो बहुत हैरेस करके एक ही मुद्रा में सेक्स करते हुआ दिखाने के लिए बाध्य किया जाता है। और दूसरी बात यह है कि ये जो पोर्न वर्ड है इटसेल्फ ये पोर्न का मतलब है प्रोस्टिट्यूशन इसका जो लैटिन रूट है और पोर्नीन कहा जाता था वहाँ वेश्यालयों को तो सेक्स स्लेव्स को कहा जाता था। तो ये उनके बारे में। तो फिर इसके बाद जो जो परिस्थितियाँ हैं जो हम दिखा रहे हैं पोर्न के नाम पे जैसे जैसे उसमें एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि जो उसमें आ, जैसे जो जिस जो सीमेन दिखाया जा, जा, जाता है अक्सर जो फीमेल कैरेक्टर के चेहरे पे फैल जाता है वो सेटाफिल नाम का एक वो होता है फेस क्लींजर होता है। तो अगर हम इन चीज़ों के बारे में बताएँ कि ये पोर्न कैसे बनाया जाता है उस पर काम करने वाले लोग किस तरह से लगभग स्लेब जैसी स्थितियों में उनसे काम लिया जाता है और जिसे हम सेक्स समझ रहे हैं वो कुछ नहीं है एक ड्रामा इनएक्टेड है जो आपके भीतर सेक्स और प्रेम के बजाय हिंसा और परपीड़ा जैसी बात को बढ़ावा दे रहा है।
हम्म। हिंसा बढ़ा रहा है।
तो ये होना चाहिए ताकि सेक्स एजुकेशन सही डायरेक्शन में जा सके।
हम्म।
और ये बात तो सही है कि सेक्स एजुकेशन के चैनल्स हमारे सोसाइटी में बहुत थोड़े हैं और जिनमें से एक ये भी है।
तो थोड़ा सा।
अनिल जी, मैं यहाँ ये बताना चाहूँगी, माफ़ी चाहती हूँ बीच में बोलने के लिए, कि सबसे सरप्राइजिंग अगर आप मुझसे पूछें, एक, क्योंकि मैं एक औरत हूँ, मैंने इस तरह के मुद्दे पर पहले कभी रिसर्च नहीं, इन्वेस्टिगेशन, हमने अपनी रिपोर्ट को रिसर्च तो नहीं कहा,
दिव्या हाँ। हम्म। हाँ नहीं आप अपनी बात। हम्म। हाँ।
हम्म हम्म हम्म।
इन्वेस्टिगेशन कभी नहीं की थी, तो एक बड़ा अनकंफर्टेबल सा मुद्दा है, मर्दों से इस पर बात करनी हो तो बड़ी एक हेजिटेशन रहती है। पर सबसे जो चीज़ मुझे, जिसने मुझे इतना परेशान किया, मेरे पास एक वायलेंस का वीडियो आया कि मुझे सबसे ज़्यादा ये परेशान किया कि इसको इतना आसानी से एक मर्दों औरतों के ग्रुप में शेयर कर लिया जाता है।
शेयर कर लिया गया हाँ।
तो जो मुझे हर जिस मर्द को मैंने इंटरव्यू किया, सबसे ज़्यादा ये बात निकल के आई कि बहुत हार्मलेस है।
हार्मलेस है?
हार्मलेस है, पॉन देखना बहुत हार्मलेस है, पर हमारी रिपोर्ट पॉन के बारे में नहीं है, हमारी रिपोर्ट हिंसक पॉन के बारे में है, वायलेंस के बारे में।
पोर्न अनिवार्य तौर पे हिंसक है।
पॉन एकदम, ये आपकी समझ है, पर ज़्यादातर मर्दों से जब आप बात करेंगे तो उन्हें लगता है कि ठीक है, दो दो लोग सेक्स कर रहे हैं, ये देखने में कोई
बिल्कुल।
ठीक बात।
परेशानी नहीं है।
हम्म।
आ, लेकिन हिंसक पॉन को लेके भी वो यही मानते हैं, यानी कि जो कि मॉलेस्टेशन का वीडियो है या फिर प्रोफेशनली शॉट हिंसक पॉन है, उसके बारे में भी वो ये सोचते हैं, ये मेरे लिए बहुत सरप्राइजिंग था। तो ये जो पहली इमेज जिसका आपने जिक्र किया, मैं अपनी बात को वहाँ लेके जा रही हूँ, उसको देख के कई लोग, जब वो इलस्ट्रेटर ने बनाई, कई लोग को थोड़ा सा वो लगा कि अरे जो चीज़ आपने कही कि क्या हम वही स्टीरियोटाइप दिखा रहे हैं जिसमें औरत को दबाया जा रहा है, क्योंकि इसको लेके हम लोगों के एंटीना बहुत तेज़ हो गए हैं, हमें लगता है कि ये हमें ये सटल तरीके से, हल्के तरीके, अपनी समझ के हिसाब से अपनी इलस्ट्रेशंस को भी, अपने चित्रण को भी अलग करना होगा।
हम्म।
लेकिन वो एक लड़के ने बनाया था, एक बहुत यंग लड़का है हमारे, और मेरा कोई ब्रीफ नहीं था।
बरनाला।
आ, हाँ, बरनाला ने, आप तो सबको जानते हैं बीबीसी में। उसने कहा कि जब तक आप, अच्छा आपने नाम पढ़ा,
नहीं, मैं जानता नहीं, मैंने पढ़ा, उसका नाम लिया हुआ था। हम्म।
हम्म।
उसने कहा कि जब तक आप अनकंफर्टेबल नहीं होंगे इस तस्वीर को देख के, आपको समझ नहीं आएगा कि ये मसले पे अनकंफर्टेबल होना ज़रूरी है।
तो इस लिहाज से इस लिहाज से वो अपने उसमें सफल रहा कि अनकंफर्टेबल उसको देखकर लोगों लेकिन वो स्टीरियोटाइपिंग से दिक्कत थी।
दिक्कत नहीं है कि वो अनकंफर्टेबल करता है, उसका इंटेंशन एराउजल है।
नहीं नहीं, ये अब ये खैर कैसे कोई कैसे परसीव करता है इसको तो नहीं।
अच्छा मैं इसमें इसमें एक बार आनंद को भी लाना चाह रहा हूँ।
आ,
आनंद ये जो पूरा सेक्स एजुकेशन से जुड़ा मुद्दा है और सोसाइटी का हमारे जो उसमें एक एक उसको लेके एक हेजिटेशनल रवैया है उसको उसके ऊपर आपको क्या आपने बीबीसी वाली रिपोर्ट देखी?
नहीं मैंने पढ़ी नहीं लेकिन पोर्न और इस पर मैं एक सम, कुछ सामान्य बातें बोल रहा हूँ कि सूचना क्रांति के साथ जो साइबर सेक्स आया जो अब मोबाइल फ़ोन पे आ गया पहले साइबर कैफ़े में आया और साइबर वर्ल्ड से जो गुजरता हुआ मोबाइल पे आया तो वो एक तरह से पोर्न का लोकतांत्रिकरण था।
अच्छा। हाँ बहुत बिल्कुल। हम्म। हर मोबाइल पे आ गया।
उससे पहले उससे पहले जो विजुअल सेक्स था वो डेबोनियर और फैंटेसी जैसे मैगजीनों में सीमित था जो मैट्रेसेस के अंदर छिपा के रखा जाता था।
नहीं ना अश्लील साहित्य भी था और मॉर्निंग शो की फ़िल्में भी थी।
था और मैं बता रहा हूँ मैं बता रहा हूँ बोल रहा हूँ कि विजुअल जो प्रिंटेड जो विजुअल प्रिंटेड सेक्स था वो कम था जो विजुअल लेकिन वो मस्त राम की किताबें या फिर राग दरबारी में श्रीलाल शुक्ल ने भी कहा है कि एक ऐसा उद्योग भी है एक ख़ास तरह की किताबें ऐसी भी छपती हैं जो इशारा उसी तौर पे था।
मस्तराम मस्तराम की किताबें बिकती थी हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
लेकिन विजुअल सेक्स का जो डेमोक्रेटाइजेशन है वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से आया।
हम्म।
वो बहुत यहाँ तक आया कि अभी पटना रेलवे स्टेशन पर जो वाईफाई फ्री हुआ था उसमें सतहत्तर प्रतिशत कंजम्पशन जो है पोर्न देखने के लिए ही हुआ।
पोर्न हो रहा था।
और नीतीश कुमार ने कहा कि बहुत विश्वविद्यालयों को वाईफाई इसी शर्त पे दिया जाएगा कि उसके ऐसे इस्तेमाल ना हो जो कि पता नहीं उसको कैसे रोक सकते हैं।
हम्म। नहीं इंटरनेट में उसके बाद रोकने का क्या तरीका होगा?
लेकिन खैर
ज़्यादा से ज़्यादा आप बैन कर सकते हैं कुछ साइट्स।
पर वो उनको प्रॉक्सी बनाना बहुत आसान है जैसा कि हमने
तो
नहीं नहीं वो वो सिंपली अपने यूआरएल में कुछ बदल देते हैं और आपको
पाया।
और
बता देते हैं।
बहुत आसान है बहुत आसान
बहुत आसान।
उसमें दो दो चीज़ें और हैं कि भारत एक जो आप एक तरह का जो विदेशी पोर्न जो देखते हैं जो प्रोफेशनल पोर्न ये सब बोल रहे हैं वो कुछ दिन के देखने के बाद लोगों को डिसेंसिटाइज कर देता है।
जी। हाँ।
फिर लोगों को उसमें तथाकथित मज़ा नहीं आता है। <laughs> फिर फिर जो है हाँ फिर जो है जो जाने पहचाने जैसे कि परिवार के अंदर इंसेस्ट या फिर जो ये सविता भाभी को लेके या फिर बहुत बहुत तरह के इस तरह के आयाम खोजते हैं।
तो हम्म अब उसमें दूसरे आयाम खोजे जा रहे हैं हाँ।
फिर ये इन्होंने जो हिंसक सेक्स का कहा तो जो एक सामंतवादी समाज में जो एक जैसे कि एक प्रथा होती थी पहले खासकर अंतर्जातीय हिंसा में गोहर प्रथा बिहार में काफ़ी होती थी जिसमें जो कि जो समूह में जो कि प्रमाणित प्रमाणित करने का मतलब जो लोग जानते हैं कि ये बलात्कारी है उसको हिंसा में शामिल किया जाता था कि वो जब धावा बोला जाए तो वो रेप करने में जल जल्दी करे।
हम्म।
तो एक तरह से उस उस मुख्य धारा हिंसा का वो भाग माना भाग माना जाता था।
समाज उसको प्रश्रय देता था।
गोहर में ये प्रथा थी। तो सतही तौर पे जो सामंतवादी सम्मान है स्त्री स्त्री के, के लिए उसके अंदर जो खासकर उत्तर के राज्यों में जो रिप्रेस्ड सेक्सुअलिटी है उसे उसे एक बहुत अच्छा वेंट मिल गया इनमें से। अब, अब भोजपुरी बेल्ट में गाने जाति आधार पे हैं बन गए हैं और जातियों में प्रतिस्पर्धा है कि यादव जी का बेटा है स्टेजवे पे चुम्मा लेता है तो कोई ये पांडे जी का बेटा है इस इस पे।
हम्म। हम्म।
तो ये जातीय आधार पे जो है ये जो अपने को इम्पोज करने का और उसमें एक ट्रॉफी की तरह वो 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 आ, मतलब हिंसात्मक अभिव्यक्ति को कामुकता में और इस तरह क्या ये हुआ है। तो पोर्न जो है ए, अब जो है कि ज़्यादा लोगों को चिंता तब नहीं थी जबकि एक वर्ग तक हो गया, लेकिन इसके लोकतांत्रिकरण से, लोकतांत्रिकरण जो भी कहें आप, मैं उसका पहुँच गया है तो हाँ उससे काफ़ी।
हम्म। मतलब ज़्यादातर लोगों तक पहुँच गया मास उसका मास तक कनेक्ट हो गया।
और क्या है कि माइंड जो है सबसे पावरफुल सेक्सुअल ऑर्गन माइंड है, और जो इन्होंने अराउजल की बात की उसका उसका मकसद वही रहता है माइंड इफेक्ट करना, क्योंकि सबसे जो शक्तिशाली कामुक अंग जो है वो मस्तिष्क है।
हम्म।
मस्तिष्क आपका होगा बाकी चीज़ें, तो वो जो अब मेरे ख्याल से ये बंद। और एक समाज कैसे पोर्न से डील करता है वो समाज के बारे में बहुत कुछ बताता है मेरे ख्याल में।
हम्म हम्म। ठीक है। इसके एक और छोटी सी चीज़ थी दिव्या इस पर बात संक्षेप में आप बताएँ इसके बाद हम अपने अगले विषय पर बढ़ेंगे क्योंकि समय का भी थोड़ा सा ध्यान रखना है हमें। मैंने आंकड़ा जो देखा उसमें तो उसमें एक जगह आया था कि अमेरिका ब्रिटेन के बाद भारत तीसरे नंबर पर है जो कि पॉर्न का कंजम्पशन करता है। मेरे दिमाग में ये बात थी कि साउथ एशियन कंट्रीज़ में पाकिस्तान इंडिया ये टॉप फ़र्स्ट सेकंड थर्ड में आते हैं। तो ये आंकड़े क्या बदले हैं या इसमें यही स्थिति है? क्योंकि मैंने सुना था कि पाकिस्तान मतलब परसेंटेज वाइज सबसे ज़्यादा कंज्यूम करने वाला का
नहीं इसमें कैटेगरी का भी मामला हो सकता है कि मोबाइल पे देखने वाले उस पे देखने वाले।
नहीं। नहीं और ये को ये कोई एक जगह पॉन देखने के आंकड़े इकट्ठे नहीं होते हैं। पॉन हब जो वेबसाइट है जिसको सबसे बड़ी वेबसाइट बताया जाता है ये उनके आंकड़े हैं।
हाँ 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 ये ये आंकड़े पोर्न हब के।
और ये बदले इस तरह से हैं कि भारत उस पायदान पे आगे बढ़ता चल बढ़ता गया है।
बढ़ रहा है।
लेकिन पाकिस्तान भारत से आगे कभी नहीं था। और मेरे ख्याल से हमारी जनसंख्या भी उसमें एक एक बड़ा मतलब रोल अदा करती है।
जनसंख्या मोबाइल कंज्यूमर नंबर भी होगा एक बड़ा। हम्म।
आप इससे पहले जो बात कर रहे थे सेक्स एजुकेशन की आपने सवाल भी पूछा था तो और ये जो मस्तिष्क का <laughs> इन्वॉल्वमेंट है तो इसीलिए सेक्स एजुकेशन सबसे की है और सेक्स एजुकेशन को भी सेक्स के नज़रिए से हमारे यहाँ देखा जाना नहीं नहीं आ,
ये मैंने कुछ नहीं पूछा था, इन्होंने शायद
ये मैंने पूछा था।
हाँ पूछा आपने था जवाब आप दे रहे थे।
हाँ।
सेक्स एजुकेशन को लेके हमने काफ़ी जानकारी जुटाने की कोशिश की। कोई एक तरीका नहीं है जिस तरीके से ये जानकारी इम्पार्ट की जा रही है। सेक्स एजुकेशन को लेके पेरेंट्स में बहुत हेजिटेशन है कि सेक्स एजुकेशन दी भी जाए ये बातचीत खुले तौर पर की भी जाए इसको लेके बहुत हेजिटेशन है।
हेजिटेशन है।
और इससे पहले अनिल जी आप कह रहे थे कि वहीं से ज़्यादा सीख रहे हैं बच्चे। पोर्न को ही सेक्स एजुकेशन का एक पैरेलल माना जा रहा है। हमने एक डॉक्टर से बात की हो ये वही हो रहा है वो रियलिटी है।
माना जा रहा हो चाहे ना लेकिन अभी तो बेसिक बेसिक वही हो गया है ज़रिया हो गया है। हम्म।
तो उन्होंने कहा कि पोर्न से सेक्स के बारे में जानकारी लेना ऐसा है जैसे फास्ट एंड फ्यूरियस फ़िल्म देख के ड्राइविंग सीखना।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
तो अपने आप में जो आपने शुरू में बात की कि वो एक्चुअली उसमें कहीं कोई कंसेंट नहीं है वो वायलेंट ही है वो तो एक अलग बात है ही। कई लोग कई लोग पोर्न की नहीं पर कई लोग पोर्न की पैरवी करते हैं वो कहते हैं कि हाँ वो देखना चाहिए वो सेक्स एजुकेशन की जगह एक एक वैक्यूम फिल करता है पर क्योंकि वक्त के साथ पोर्न ने अपने आप को और बेहतर और एक्साइटिंग बनाने की कोशिश में और वायलेंट बना लिया है।
मैंने इसीलिए कहा कि आयरनी है कि पोर्न से सीखना पड़ रहा है। बिल्कुल। और यही यही
इसी इसी से जुड़ी एक छोटी सी चीज़ है।
वो वर्क नहीं करता है।
हाँ आनंद पहले आप बताएँ कुछ कह रहे हैं।
तो और वायलेंट हो जाता है तो फिर वो बिल्कुल भी किसी भी तरीके से सेक्स का वो नहीं हो सकता मैनुअल नहीं हो सकता क्योंकि वो एक बहुत गलत चीज़ दिखा रहा है जो आपको in in the absence of any
बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं।
आनंद आप कुछ कह रहे थे?
education.
नहीं नहीं इन्हीं के बात में जैसे टेक्नोलॉजी और मार्केट के का की जितना गहन अध्ययन पोर्न इंडस्ट्री ने किया है उस उतना जो है बहुत कम उद्योगों ने किया है। उसने बहुत अडेप्ट किया है। इन्होंने ये सही कहा कि जैसे टेक्नोलॉजी और मार्केट को पढ़ना उसको अलग अलग तरह से परोसना इस इसको बहुत मास्टर कर लिया है पोर्न इंडस्ट्री ने ये।
अच्छा एक मिनट एक मिनट मैं भूल जाऊँगा।
बैन के ऊपर भी बात कर लिया जाए। हाँ।
मैं भारतीय नज़रिया क्या रहा है सेक्स एजुकेशन को लेकर के इस पे मैं वात्स्यायन का एक वो शेयर करना चाहता हूँ कि वात्स्यायन अपने ज़माने के आश्रमों के बारे में कामसूत्र में लिखते हैं।
हाँ। ठीक बात हम्म।
उसमें वो बताते हैं कि आश्रमों में जो छात्रों या बटुकों को चटाइयाँ दी जाती थी वो खास तरह की घास से बनाई जाती थी कि अगर जो छात्र है वो मस्टरबेट करे उन चटाइयों पे, उसका सीमेन गिरे या उसको स्वप्न दोष हो तो वो धुलते ही उन चटाइयों को वो और स्पष्टता से उस पर उभर आता था।
हम्म।
और फिर इस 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 सबूत के बिना पे उन छात्रों को दंडित किया जाता था कि कैसे तुम्हारा वीर्य बर्बाद हुआ। तो ये हमारे यहाँ नज़रिया रहा है कि जो एक सहज चीज़ है जिसको बाहर आना ही है और उसको कायदे से डिस्कस किया जाना चाहिए था, उसके बारे में आदमी को सहज बनाया जाना चाहिए था कि ये ऐसी कोई बात नहीं है।
उसको अपराध की श्रेणी में रखना। हम्म। हम्म ठीक बात।
लेकिन ये बताता है कि हमारा यौन शिक्षा के प्रति क्या नज़रिया है और बहुत सारी विडंबनाएँ और औरत के प्रति जो एक दमन वाला नज़रिया है ये यहीं से विकसित हुआ है।
एक और छोटी सी चीज़ आप लोगों से छोटा छोटा मैं बहुत संक्षेप में टिप्पणी लेकर फिर हम आगे बैन की बात की जाती है पॉन के को बैन करना चाहिए। पॉन के बैन को लेकर आपको क्या नज़रिया है जो सरकार के ऊपर दबाव?
कोई बैन कर ही नहीं सकता, ये असंभव सी बात है।
नहीं अगर फिर भी कहा गया कि साढ़े सात सौ साढ़े आठ सौ नौ सौ कुछ वेबसाइट्स बैन की गई भारत सरकार के द्वारा वो जो बैन का मामला है।
पोर्न हब का जो वाइस प्रेसिडेंट है, सम प्राइस उसका नाम है, उसने अपने इंटरव्यू में कहा है कि भारत की जो असली समस्या है वो उसकी सोसाइटी में है, वो पोर्न हब वेबसाइट में नहीं है। और दूसरी बात है कि जैसे ही बैन किया गया उसमें से पोर्न हब भी शामिल था। उन्होंने पब्लिकली कहा कि हमने यूआरएल में ये चेंज कर दिया है और ये बहुत पहले से बेहतर तरीके से अब हमारे वीवर, इंडियन वीवर्स को अवेलेबल है, देख सकते।
प्रॉक्सी कर दिया, एक दूसरा यूआरएल बन गया। हम्म। और मोबाइल फ्रेंडली वर्जन भी उसका अवेलेबल हो गया।
तो बिल्कुल उसको आप बैन नहीं कर सकते।
आनंद बैन के लेकिन।
जिस चीज़ की आवश्यकता है उस चीज़ का बाज़ार बनेगा और वो बाज़ार आप तक पहुँच जाएगा, बाज़ार खुद ब खुद पहुँच जाएगा। ये है कि उसमें कुछ बाधाएँ सरकार खड़ी कर सकती हैं, लेकिन वो पहुँच जाएगा, जो भी टारगेट ग्रुप है उस तक पहुँच जाएगा। तो ये सब बंद कर देंगे, वो कर देंगे, उससे नहीं, उससे लिए क्या है कि जो टारगेट ग्रुप है उसके लिए आपने कुछ रास्ते मुश्किल कर दिए हैं, लेकिन वो रास्ते बंद नहीं होते हैं, ठीक है।
हम्म, ठीक बात। हम अपने अगले विषय की तरफ़ बढ़ते हैं जो कि हमारे राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल से जुड़ा मामला है। कैरवान मैगजीन ने एक स्टोरी की है इन्वेस्टिगेशन है इनके बेटे के ऊपर जो कि विवेक डोभाल हैं। और उनके ऊपर ये सन, एक सूत्र मिला है एक उनके कामकाज और उसके व्यापार से जुड़ा जिसके मुताबिक उनके उनके जो व्यापार और उसके उनकी कंपनियाँ हैं केमन आइलैंड से काम करती हैं वहाँ से ऑपरेट करती हैं। केमन आइलैंड बेसिकली एक ऐसी छोटी सी जगह है एक छोटा सा देश है जहाँ पर करों की चोरी या ब्लैक जो मनी होती है उसको डंप करके और उसके उसको इन्वेस्ट करने का एक रूट है। तो उससे जुड़ा मामला है और अजीत डोभाल के ऊपर इस मामले में अब एक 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 नैतिक किस्म का दबाव ज़्यादा बनाया जा है। हालाँकि इसके तमाम पहलुओं पर भी बात हो सकती है कि वो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं। इसके अलावा 2011 में एक उनकी बहुत विस्तृत रिपोर्ट थी जो कि इसी कैरवन की रिपोर्ट में हाँ गुरुमूर्ति के साथ काले धन के ऊपर, जिसमें उन्होंने ऐसे सारे जो केमन आइलैंड है या जो स्विस बैंको, बैंक है या फिर विंचस्टाइन है जर्मनी में, ये सारे जो इलाके हैं जो कि टैक्स फ्री जोन है उन सबको बैन करने की मांग की थी, इन सब पे कड़ी कार्रवाई करने की मांग उनकी पूरी रिपोर्ट थी।
गुरुमूर्ति के साथ।
और वो रिपोर्ट ये भी कहती थी कि जो भारतीय लॉ मेकर्स हों भविष्य में या जो सांसद विधायक हों, इन लोगों से बाकायदा एक शपथ पत्र लिया जाना चाहिए कि इनके इस तरह के कोई विदेशी खाते ना हों, उन विदेशी खातों में ये किसी तरह का धन संग्रह ना करते हों, ये सारी इनकी रिपोर्ट थी। और एक और महत्वपूर्ण चीज़ है जो कि हम अपने श्रोताओं को बता दें कि इस पूरे रिपोर्ट में कि जिस टाइम पे ये इनके बेटे विवेक डोभाल की ने अपनी कंपनी का रजिस्ट्रेशन कराया, वो समय है नवंबर, आठ नवंबर जो 2016 की तारीख है, जो कि डिमोनेटाइजेशन का वक्त था, उसके ठीक पंद्रह दिन बाद का समय है कि डिमोनेटाइजेशन के आसपास के समय में ही ये सब हो रहा है। तो आनंद, एक चीज़ मैं जानना चाहूँगा कि हम सामान्य तौर पर एक चीज़ देखते हैं कि जो तैयारी करने वाले स्टूडेंट होते हैं, सिविल सर्विसेज में जाते हैं, उनके बैकग्राउंड को इस तरह इतने इतने अच्छे से चेक किया जाता है कि 144 जो कि बेमतलब की धारा है, ड्रैकोनियन कहा जाना चाहिए, उसमें भी अगर स्टूडेंट का नाम आ गया कहीं किसी धरना प्रदर्शन में, कहीं स्टूडेंट प्रोटेस्ट में, ऐसा वैसा, तो उनकी नौकरियाँ लटक जाती हैं। क्लास थ्री तक एसएससी के एग्ज़ाम में आपके बैकग्राउंड में ये हो जाता है। और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के बेटे का नाम इस तरह से और इस तरह के सम, उसमें आ रहा है या उसका जुड़ना तो ये जो प्रोबिटी है जो पद से जुड़ी उसकी क्या मर्यादा उसकी क्या डिमांड है इसमें किसी तरह का अजीत डोभाल इसके दायरे में आते हैं जो कि नंबर दो नौकरशाह हैं एक तरह से या नंबर एक भी कह सकते हैं कई मायनों में?
पहली बात तो ये रिपोर्ट मैंने पढ़ी नहीं है।
अच्छा।
दूसरी बात कि ये एक एक पत्रिका की रिपोर्ट है। तो पत्रिका की रिपोर्ट है, इस पर अभी उनका क्या स्पष्टीकरण है, क्या उनका जवाब है, वो भी आना चाहिए।
हम्म।
और सिर्फ कारवां के रिपोर्ट के आधार पे बहुत कुछ कह देना मैं नहीं उचित मानता हूँ।
हम्म। हम्म।
तीसरी बात है कि ये सिविल सर्विसेज में जो लोग हैं, जैसे कि ये फॉर्मर आईपीएस ऑफिसर हैं डोभाल, केरल काडर के, तो सिविल सेवा में जो है रिश्तेदारों को लेकर नहीं है, मतलब आप पर होनी चाहिए।
हम्म हम्म।
जो मैं तो मैं सिविल सेवा जो के तैयारी करने वालों को पढ़ाता हूँ, एक के एक के चाचा जो हैं वो जामिया से है, एक के चाचा एक टेररिस्ट एक्टिविटी में जेल गए हुए हैं, लेकिन आ, आ, उसे पद मिला पिछले साल, वो रैंक भी लाया, अच्छा रैंक रहा।
हम्म। हम्म।
तो रिश्तेदारों को लेकर नहीं है, लेकिन आपका मैं समझ रहा हूँ कि उतने आ, मतलब जिम्मेवार जिम्मेवार पोस्ट पर हैं और उनके अगर और बहुत दूर के रिश्तेदार नहीं, जो कि जो कि कोई भी लाभ लेने के सबसे नज़दीक पोजीशन पे हैं, उनके पुत्र हैं, अगर ऐसे संलिप्त पाए जाते हैं तो एक तो है कि डोभाल साहब का अब तक स्पष्टीकरण आना चाहिए था, जो कि नहीं आया है, वो एक विलंब है।
संवेदनशीलता जो है हाँ। हाँ। बेटे ही हैं। हाँ। हम्म।
और
और जिसमें उनका बेटा ये कंपनी खोल रहा था उनको हाँ। रोकना भी चाहिए था क्योंकि इस तरह की रिपोर्ट वो पहले दे चुके थे।
दे चुके थे।
हाँ तो वो है, लेकिन अब उनका कोई क्या कानूनी जवाब होता है, क्या होता है, उसके लिए प्रतीक्षा कर सकते हैं।
हम्म। उसका इंतज़ार करना चाहिए।
अब जिन लोगों ने वो रिपोर्ट पढ़ी है ये ये ज़्यादा बता सकते हैं।
हम्म। नहीं मैं वो कह रहा था जो कि अनिल जी से भी इस इस बात पे थोड़ा राय लेते हैं कि बेटे जो कि आनंद ने जिस ओर इशारा किया कि आप चूँकि बेटे हैं तो सबसे ज़्यादा वो आपके पास पावर है कि बार्गेन की कि आप अपने पिता की पद का फ़ायदा उठा सकते हैं। और अभी उनका स्पष्टीकरण नहीं आया है चूँकि तो हम ये मान के चल सकते हैं कि ये उनकी जानकारी में रहा हुआ मसला होगा। तो 2016 से लेके 18 तक के बीच में दो साल का जो समय बीत गया, इस बीच में ये माना जाए कि जानबूझ के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के उस पे के ओर से चीज़ों को छुपाया गया या इस तरह से चीज़ों को वो किया गया, क्योंकि अगर उनको इस बात की जानकारी थी तो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार का ऐसे किसी भी जगह से नाम जोड़ना जिसका सीधी सीधी पहचान ही काले धन से है, वो इस पूरे पूरे एक सिस्टम को के साथ एक वो संदेह खड़ा करती है।
देखिए, मेरा ये नज़रिया है कि पॉलिटिक्स के बारे में, सेंट्रल गवर्नमेंट के बारे में, उसके नेताओं के बारे में, उसके ब्यूरोक्रेट्स के बारे में हमें एकेडमिक तरीके से बात नहीं करनी चाहिए कि हम ये नहीं जानते, हम वो नहीं जानते, हम वो नहीं जानते। हम जब से पैदा हुए हैं और जब ये डिबेट करने की स्थिति में हम आते हैं तो सरकारों के साथ हमारे कुछ अपने एक्सपीरियंस हैं। इसके लिए हमें कुछ पढ़ने, देखने, जानने की ज़रूरत नहीं है। ये जो हमारे ज़िंदगी के अनुभव हैं पॉलिटिक्स के साथ, नेताओं के साथ, गवर्नमेंट के साथ डील करने के लिए, वो काफ़ी हैं। तो अजीत डोभाल जो डोभाल होंगे, वो बहुत अच्छी तरह से जानते थे कि उनके बेटे क्या कर रहे हैं, क्योंकि अजीत डोभाल का काम एक तो ये है ही कि वो देश की सुरक्षा को मजबूत करें, लेकिन इसके साथ उनका काम ये भी रहा है पिछले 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 जब से मोदी सरकार आई है तब से कि जो एडवर्सरीज़ हैं, बीजेपी के विरोधी हैं, उनकी आर्थिक गतिविधियों पर नज़र रखना, उनके आर्थिक स्रोतों को बंद करना, उन पर कानूनी कार्रवाई करना और बीजेपी के वेंडेटा पॉलिटिक्स को, बदले की राजनीति को प्रमोट करना। तो ऐसा नहीं है कि वो नहीं जानते होंगे कि उनके बेटे क्या कर रहे हैं, क्योंकि उनके बेटे जैसी कंपनियां चला रहे हैं वैसी ही अन्य कंपनियां चलाने वालों पे उनकी नज़र हमेशा रहती है। लेकिन होता क्या है कि बातें चाहे जितनी बड़ी-बड़ी की जाएं, किसी भी गवर्नमेंट में आने का, प्रमुख पद पाने का मतलब ये होता है कि आप बड़ी-बड़ी बातें करते रहते हैं और जो आपके रिश्तेदार हैं, आपके बेटे हैं, वो वैध अवैध तरीकों से, करप्ट तरीकों से बेशुमार पैसा बनाते रहते हैं। यही हमने नोटबंदी के साथ अमित शाह के बेटे के मामले में देखा, जो कि बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। यही हम डोभाल के मामले में देख रहे हैं और गुजरात में कोऑपरेटिव बैंक चलाने वाले बीजेपी के बहुत सारे नेताओं के मामले में देख रहे हैं, बहुत सारे उद्योगपतियों के मामले में देख रहे हैं। तो मैं इसमें कोई अनहोनी नहीं देखता। ये तो होना ही था कि जो भी इस सरकार में उच्च पद पे होगा वो बातें बड़ी-बड़ी करेगा, लेकिन इसकी ओट में बहुत सारा काला पैसा बनाया जाएगा जो उसके रिश्तेदारों के पास जाएगा।
दिव्या, आपका इस पर क्या कहना है?
मैं सहमति रखती हूँ। मैं रिपोर्ट नहीं पढ़ पाई हूँ, बहुत लंबी रिपोर्ट थी और बिना उसको पढ़े उनकी अपनी तहकीकात पर कुछ कहना मुझे लगता है शायद सही नहीं होगा और ज़ाहिर तौर पे उनका पक्ष आना, अनिल जी को लगता है उसकी <laughs> ज़रूरत नहीं है,
हाँ।
नहीं, कारवां की रिपोर्ट मैंने
पर
पक्ष आना जरूरी है उनका, आए ना आए लेकिन हम अपनी राय तो दे ही सकते हैं।
पढ़ी है, कारवां की रिपोर्ट मैंने पढ़ी है और उस रिपोर्ट में इस बात को मेंशन करते हैं कि इससे जितने संबंधित पक्ष हैं उन्होंने मेल कर रखा है, उनसे पूछना चाहते हैं, लेकिन वो अवेलेबल ही नहीं।
हम्म। जवाब देने से मना किया। किसी ने जवाब दिया नहीं है। हम्म।
लेकिन अगर कोई अनंत काल तक अवेलेबल नहीं है, उस अगर उस पर आरोप हैं तो क्या उस पर बात ही नहीं की जाएगी?
हम्म। तो स्टोरी कैसे रुकेगी? हम्म ठीक बात। इसमें एक और चीज़ है जो मतलब नरेंद्र मोदी के लिहाज से जो एक परसेप्शन की राजनीति का बड़ा महत्व होता है, परसेप्शन बिल्डअप होता है और उससे आपका नफ़ा नुकसान तय होता है। 2014 में नरेंद्र मोदी आए थे और इतनी सारी चीज़ें उनके पक्ष में जा रही थी कि वो एकदम पारस पत्थर वाली स्थिति थी, जो भी चीज़ छूते थे वो अचानक से सोना बन जाती थी। और इस पीरियड, इस दौरान अब क्या हुआ है पिछले चार पाँच सालों में लगातार हम देख रहे हैं कि जो सबसे क्लोज समूह था वो सब लोग कहीं ना कहीं परसेप्शन की जो पॉलिटिक्स है उसमें उनके ऊपर दाग लगते जा रहे, चाहे वो अजीत डोभाल हों, अपने बेटे की वजह से अब नाम आया है, अमित शाह का अपने बेटे के वजह से नाम आ चुका है ऑलरेडी, खुद नरेंद्र मोदी का रफाल मामले में परसेप्शन एक तरह से ये बनाने में कांग्रेस कामयाब रही है कि रफाल में उन्होंने तीन करीब तीस हज़ार करोड़ या पच्चीस बाईस हज़ार करोड़ रुपए का लाभ पहुंचा दिया अनिल अंबानी को। तो वो जो परसेप्शन वाली जो स्थिति है वो उस राजनीति को क्या मोदी 2019 से पहले लूज कर रहे हैं?
कोई भी सत्ता में जो भी रहेगा वो दूसरा तरह का जीव होगा। जो सत्ता में जो है राजनीति में अगर आप सत्ता में हैं तो एक तो एंटी इनकम्बेंसी खुद ही सरकार में रहते हुए सरकार में आप हैं तो बहुत चीज़ें आपको, क्योंकि जो मीडिया जो बाय डिफ़ॉल्ट अपना धर्म एंटी एस्टेब्लिशमेंट मानता है तो वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट खबरें खोजेगा, उसका प्रचार प्रसार होगा तो बहुत चीज़ें आपके विपक्ष में ऐसे ही जाएंगी। तो वो तो परसेप्शन में है ही, लेकिन जो कन्वर्ट्स हैं, जो पूरी तरह से जो अंधभक्त हैं या फिर आपके अंध विरोधी हैं, उनमें फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो फिर भी आपका बचाव करेंगे, ये फिर भी आपका पर हमला करेंगे। लेकिन जो समस्या सत, सत्तारूढ़ दलों के साथ आती है वो फ्लोटिंग वोटर्स की आती है।
हम्म।
जो फ्लोटिंग वोटर्स जिसने अपना कोई मत नहीं बनाया हुआ है, वो परसेप्शन में जो परिवर्तन आता है उससे उसके मत में परिवर्तन आ सकता है।
हम्म हम्म।
मुझे लगता है एक बदलाव जो आप ये बात कह रहे हैं ना अंधभक्ति और अंधविरोधों में विरोधियों में, ये है कि व्हाट्सएप पर, क्योंकि व्हाट्सएप कई कई मायनों में उस दुनिया के बारे में हमें बताता है जिनसे हम रोज़ रूबरू नहीं हो रहे हैं।
दिव्या आप, हाँ।
शुरुआत में इस कार्यकाल, मोदी कार्यकाल की शुरुआत में जिस तरह के मैसेज, मजाक, मीम आते थे, उनमें कभी भी प्रधानमंत्री मोदी या उनके बड़े नेता भी अरुण जेटली वगैरह निशाने पे नहीं होते थे, और वो पिछले एक साल में बदला है।
अच्छा।
उनका मजाक का पात्र बनना मुझे लगता है अपने आप में उनकी परसेप्शन थोड़ी बदली है और उस पर कुछ सवाल लग रहे हैं, ये दिखाता है।
कमज़ोर हो रही है। हम्म।
और दूसरी बात यह है कि खुद पर्सनली निजी तौर पर प्रधानमंत्री मोदी पर अब भी बहुत कोई भ्रष्टाचार के आरोप नहीं लगे हैं रफ़ाइल के अलावा। और रफ़ाइल आम लोगों में बहुत ज़्यादा अपनी जगह नहीं बना पाया है। लोग शायद उसको उतना अच्छे से समझ नहीं पा रहे हैं, ना उससे वो जुड़ पा रहे हैं। वो ऐसा कोई स्कैम नहीं है जो उनकी ज़िंदगी पे असर डालता हो।
हम्म।
और उसकी वैल्यूएशन को लेके जितनी जानकारी का एक समुद्र है, एक सागर है, उसमें से उसको कैसे छांटे, उसमें से किस चीज़ को समझें और किसको वो दोषी माने, मुझे लगता है लोग अभी उसको उस तरह से उससे जुड़ नहीं पाए हैं।
हम्म। निकल नहीं पा रहा है। हम्म ठीक बात। नहीं परसेप्शन से ही जुड़ा इसका एक अगला पहलू है जिस पर हम बात करना चाहेंगे। अक्सर बात होती है आनंद तो आपसे मैंने दो तीन बार ये बात सुनी कि राजनीति में जो है वो स्वास्थ्य जो है हेल्थ जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट है। राजनेता का लंबा करियर जो है वो बहुत इस पर निर्भर करता है कि आप कितने फिट और वो हैं। और इस मोर्चे पर भी जो परसेप्शन वाली पॉलिटिक्स है वो मोदी अचानक से हर मतलब पिछड़ते नज़र आ रहे हैं कि हमने देखा अरुण जेटली को की बीमारी डिटेक्ट हो गई, फिर सुषमा स्वराज ने पहले ही अनाउंस कर दिया है, उमा भारती ने अनाउंस कर रखा है चुनाव नहीं लड़ेंगी वो, और रविशंकर प्रसाद एम्स में भर्ती हो गए जाके, रामलाल जो संगठन मंत्री हैं जो कि संघ और भाजपा के बीच में सेतु का काम करते हैं वो कल भर्ती हो गए जाके कैलाश में, अमित शाह भर्ती हो गए जो बहुत करीबी हैं। तो अचानक से ये कुछ ही दिन पहले अनंत कुमार की डेथ हो गई ये सब, तो
नहीं नहीं लोग कह रहे हैं कि नोटबंदी में जो लोग मरे हैं और मॉब लंचिंग में जो लोग मरे हैं उसकी हाय लगी और पाप लगा है।
<laughs> ये तो हो गई वो, ये तो वो बात हो गई कि लोगों ने अंधविश्वास और अपनी धारणाओं के बात कही। मैं ये कह रहा हूँ कि इतने क्रूशियल मौके पर इतने महत्वपूर्ण नेताओं को का साथ छूट जाना नरेंद्र मोदी के लिए वास्तव में 2000 की चुनौती को बहुत जटिल बना रहा है, या हम लोग बाहर से चीज़ों को देख के अटकलबाजी कर रहे हैं?
जटिल तो है ही सिर्फ स्वास्थ्य को लेके, लेकिन स्वास्थ्य राजनेताओं के स्वास्थ्य पे लेके जो सोशल मीडिया में जिस तरह के और जिम्मेवार पत्रकारों के तरफ से भी जिस तरह के ट्वीट्स आए हैं वो आपत्तिजनक हैं।
हम्म। हम्म।
कल शायद जैसे क्विंट ने कल माफ़ी मांगी है, कोई स्तुति मिश्रा हैं, उन्होंने
जैसे? अच्छा, बीके हरिप्रसाद का भी बहुत गैर जिम्मेदाराना बयान आया।
उन्होंने कहा था कि स्वाइन फ्लू से अगर शायद उम्मीद कीजिए कि लोग मरते भी हों कुछ ऐसे, उस पे उस पे एनडीटीवी की जो कौन है वो सुनेत्रा सुनेत्रा चौधरी चौधरी उन्होंने 2015 में मोदी पर ऐसा कुछ कहा था, तो उन्होंने इस बार कुछ कहा नहीं, लेकिन स्माइली टाइप का कोई रिएक्शन दे दिया कि मैं कुछ नहीं बोलूँगी, जिसको इग्नोर कर सकते थे।
हम्म। हम्म। निधि को निधि अच्छा, सुनीता चौधरी, सहमत हूँ।
तो आ, हाँ मतलब इग्नोर मतलब उसे आप इग्नोर कर सकते थे। तो वो क्या है कि ट्विटर में वाहवाही और रिट्वीट्स के बहाव में आप बह जाते हैं कई बार।
हम इससे आगे की बात करते हैं, मतलब सोशल मीडिया तो का तो अपना एक चरित्र है कि वो हर चीज़, गंभीर चीज़ों को भी एकदम से सड़क पे ले आ देता है।
हाँ, हाँ। नहीं हाँ दूसरी बात इसमें है कि एक अस्वस्थ मंत्रालय को लेकर चलाना जिसमें कि ऐसे भी बहुत सक्रिय मंत्री नहीं दिखते हैं, एक लाइबिलिटी तो है ही। और लेकिन शायद वो इतना सत्ता का केंद्रीकरण प्रधानमंत्री के ऑफ़िस में खुद रहा है, एक ऑथोरिटेरियन स्टाइल ऑफ़ फंक्शनिंग रहा है कि उसका वो उतना उजागर नहीं हुआ।
हम्म। हम्म।
अगर एक
डिसेंट्रलाइज व्यवस्था में शायद ज़्यादा हम्म।
ज़्यादा उजागर होता, लेकिन अब लेकिन ये भी है कि जो लोग अस्वस्थ हैं वो इंडिस्पेंसेबल हैं क्या उनके लिए?
हम्म।
तो अमित शाह तो कह सकते हैं कि हैं उनके लिए, मोदी के लिए।
हम्म।
और जेटली कितने हैं नहीं हैं पता नहीं। तो हाँ।
वही मैं कह रहा हूँ कि हम लोग शायद चीज़ों को बाहर से देख रहे हैं तो उतना शायद अटकलबाजी इसमें ज़्यादा हो। फिर भी अनिल जी आपसे मैं जानना चाहूँगा कि ये जो स्थिति है, एक तो ये स्थिति ऐसे में, हालाँकि ये बात हँसी मजाक और हल्की लग सकती है, लेकिन ऐसे टाइम पे जब मतलब अधिसूचना अगले महीने आज आनी है फरवरी में, उस मौके पर अपने पैरों पर जो सबसे खड़ा मोदी जी के बाद दिखता है आदमी, वो लाल कृष्ण आडवाणी दिखते हैं और अचानक से एक बीच में वैक्यूम दिखता है।
नहीं मुझे मुझे ये गंभीर बात लगती है।
हम्म।
देखिए सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि मोदी गवर्नमेंट का जो हिपोक्रेटिक नेचर है जैसे इन्होंने विश्व योग दिवस पूरी दुनिया में योग को फैलाने की बात की फिर खुद मोदी समेत इनके मंत्रियों ने जो फिटनेस चैलेंज वाला एक काम किया तो ऐसा बताया कि जैसे पूरी सरकार स्वास्थ्य के बारे में बहुत सजग है और पूरे देश में स्वास्थ्य चेतना फैला रही है।
शुरू किया।
लेकिन इसी के समानांतर हम देख रहे हैं कि अमित शाह चल नहीं पा रहे हैं, गिर जा रहे हैं। एज ए रिपोर्टर मेरी अमित शाह से पहली मुलाकात जब हुई थी 2014 में, तब भी वो बीमार थे। फिर उसके बाद हम देख रहे हैं कि जेटली की किडनी खराब है। तो ये बताता है कि आप स्वास्थ्य के बारे में सिर्फ़ बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं और प्रचार कर रहे हैं, जबकि खुद आपका और आपके मंत्रियों का स्वास्थ्य बहुत खराब है। दूसरी बात, आप जो मोदी पे जो असर पड़ेगा, मुझे दूसरी चीज़ लगती है। मुझे तो ऐसा लग रहा है कि सरकार ने जो एक जो जो सरकार के बीच में जो प्रयास चल रहे थे कि 2019 की चुनौती को हम कैसे टैकल करेंगे, वो सारे उपाय विफल हुए और काफ़ी हताशा का माहौल है।
हम्म।
और मुझे लग रहा है कि जितने प्रमुख नेता हैं बीजेपी में, वो बीमारी का कम बीमारी होगी उनकी, थोड़ी बहुत होगी, लेकिन लेकिन नहीं ज़्यादा बीमारी का बहाना बन करके कुछ तो चुनाव नहीं लड़ना चाहते और कुछ अभी से मोदी से किनारा कर लेना चाहते हैं, दूर हो जाना चाहते हैं, ताकि वो कह सकें कि 2019 की जो पराजय हुई 2019 में जो डिबैकल हुआ, उसमें हमारी भूमिका नहीं थी।
हम्म हम्म। चुनाव नहीं लड़ना चाहते।
तो वो अपने को किनारे कर रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है।
ठीक बात। ये ये अनिल जी का अपना आकलन मैं फिर कहूँगा कि हम लोग बाहर से चीज़ों को देख रहे हैं तो शायद इसमें हमारी तरफ़ से अटकलबाजी ज़्यादा हो, लेकिन ये सारे आकलन जो पत्रकारिता में हम करते रहते हैं। दिव्या, आपकी क्या राय है इस मामले पर जिस तरह से पूरा कैबिनेट बीमार दिख रहा है? एक तो दो चीज़ें हैं।
आपने कहा जी।
एक तो ये कि कैबिनेट बीमार दिखने का एक तो तात्कालिक असर है कि इस तरह जो कामकाज हो रहा होगा कि समझिए कि देश अपना बजट पेश करना है, अगले इंटरिम बजट आना है और वित्त मंत्री हमारे पास नहीं है।
इसी तरह से और तमाम मंत्रालयों पर असर पड़ रहा होगा। तो उस लिहाज से आप कैसे देखती हैं इस पूरे एक कैबिनेट जो कि आज अचानक से बीमार और असहाय दिख रहा है?
एक बात तो ये कि अरुण जेटली ने अभी अभी एक कार्यक्रम में शिरकत की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से न्यूयॉर्क से ही, और किसी भी तरह के अपनी बीमारी का या अपनी किसी भी तरह की अक्षमता का कोई ज़िक्र नहीं किया। बहुत साफ गोई से अपनी बात रखी, बजट के बारे में भी और मसलों के बारे में भी उन्होंने अपना पक्ष रखा। तो शायद इतना चिंता का विषय ना हो, वो कम से कम ऐसा मेरे हिसाब से कोई सिग्नल नहीं दिया उन्होंने अपनी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की स्पीच के ज़रिए। और दूसरी बात ये ये तो तात्कालिक असर की मैं बात कर रही हूँ। स्वाइन फ्लू है, हमारे यहाँ भी कुछ लोगों को हुआ, उबर गए, आती जाती चीज़ें हैं, चली भी जाएंगी।
वो हो जाता है हम्म।
एक तो ये तरीका है इसे देखने का, और दूसरा ये कि पिछले जो अभी स्टेट इलेक्शंस जितने हुए उसमें तो सबसे ज़्यादा दारोमदार प्रधानमंत्री मोदी ने योगी आदित्यनाथ पर रखा, सबसे ज़्यादा रैली उन्होंने की। अब वो रैलियाँ सफलता की तरफ उन्हें नहीं लेके गई, ये अलग बात है, पर आने वाले चुनाव में उनके पास उनके सिपह सालार हैं, मुझे नहीं लगता। और जिस तरह की वो वन मैन आर्मी हैं जिसमें कि वही हर चीज़ का चेहरा है, पार्टी का भी और सरकार का भी, इतना चिंता का विषय लग नहीं रहा।
ठीक बात। नहीं होना चाहिए। चलिए जिस तरह से ये
और योगी आदित्यनाथ की सेहत एकदम सही है।
<laughs> उनकी तो उम्र भी अभी कम है तो उनको तो अभी पॉलिटिक्स में लंबा जाना है, अभी तो उनकी पहली पारी है सीरियस। इससे पहले तो उन्होंने संसद और विधायक के इसी तौर पे अपनी सेवाएं दी हैं, सांसद के तौर पे ही केवल। तो हम अपने अगले विषय की तरफ बढ़ते हैं जो कि उत्तर प्रदेश से आई खबर है और जिसने एक खेमे में खुशी फैलाई है, एक खेमे में चिंता फैलाई है, ऐसा कहा जा रहा है, वो है सपा बसपा का जो गठबंधन हुआ है। तेईस साल के बाद ये जो सपा बसपा के बीच में दोबारा से गठबंधन हुआ है, इसमें किस तरह की संभावनाएं हैं और कई किस तरह के जो जो चुनौती जो भारतीय जनता पार्टी के लिए है, उस लिहाज से हम बात करेंगे। तिहत्तर सीटें भारतीय जनता पार्टी ने जीती थी, इकहत्तर अपनी और दो जो कि अपना दल की थी। तो जिस तरह का चमत्कार 93 में सपा बसपा के अलायंस ने मिल के किया था, उसको चमत्कार मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि महज एक साल पहले बाबरी मस्जिद का विध्वंस हुआ था और एक बहुत ज़बरदस्त हिंदू मोबिलाइजेशन उस समय चल रहा था, राम मंदिर मोमेंट एकदम ताज़ा था। उस टाइम पे भी उस इस गठबंधन ने बीजेपी के रथ को रोक दिया था, लेकिन वो विधानसभा का चुनाव था। तो काशीराम और मुलायम सिंह के गले मिलने से ये काम हुआ था। आपको लगता है अनिल कि अभी उस तरह की केमिस्ट्री इस अलायंस में बची हुई है?
देखिए, बहुत अंतर है दोनों परिस्थितियों में। जिस समय पिछला अलायंस हुआ था नाइन्टी थ्री वाला, आ, समाजवादी पार्टी बहुत पुरानी नहीं थी।
एक साल पुरानी पार्टी थी।
हाँ, और बहुजन समाजवादी कांशीराम ज़िंदा थे और बहुजन समाज पार्टी के ग्रोथ का काल था, वो बढ़ रही थी। लेकिन इस बीच का जो तेईस, चौबीस, पच्चीस साल का समय बीता है, ये दोनों पार्टियाँ तीन तीन बार दो दो बार पावर में रह चुकी हैं। और उनके नेता क्या कर सकते हैं, उनका पोटेंशियल क्या है, उनकी, उनका कमिटमेंट कितना है, इन सब का परीक्षण हो चुका है।
हो चुका है।
दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि बीजेपी ने <clears throat> सफलतापूर्वक जो पिछड़े और दलितों का जो इनका मास बेस था, बसपा का दलितों का और समाजवादी पार्टी का पिछड़ों का, उसमें सेंध लगाने में कामयाबी पाई है। बहुजन समाज पार्टी में जो गैर जाटव जातियाँ हैं या जाटवों में भी, क्योंकि पिछला जो लोकसभा चुनाव हुआ उसमें उत्तर प्रदेश की जो सुरक्षित सीटें हैं, रिजर्व सीटें हैं दलितों के लिए, उसमें से एक पे भी बीएसपी नहीं जीती थी।
उसको भी जीता। नहीं जीती है।
और समाजवादी पार्टी का जो बेस था उसके पीछे से जो एमओबीसी है, मोस्ट ओबीसी है, जो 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 पिछड़ों में भी पिछड़े हुए हैं, उनको अपनी तरफ तोड़ा बीजेपी ने, जिसके एक प्रतिनिधि ओम प्रकाश राजभर दिखाई देते हैं।
बीजेपी ने।
तो असली चुनौती ये होगी कि समाजवादी पार्टी, जिसकी इतनी लंबी समय से दुश्मनी रही है बसपा से, और बसपा की जितनी इतने लंबे समय तक दुश्मनी रही है समाजवादी पार्टी से, वो क्या एक दूसरे को अपने वोट ट्रांसफ़र करा पाएँगे या नहीं पाएँगे?
ठीक बात।
क्योंकि ये 96 में मायावती ने जब कांग्रेस के साथ अलायंस किया था उत्तर प्रदेश में, तो चुनाव के बाद उन्होंने कसम खाई थी कि कांग्रेस से ज़िंदगी में हम इसीलिए अलायंस नहीं करेंगे क्योंकि हमने अपने दलित वोट तो ट्रांसफ़र करा दिए कांग्रेस को, लेकिन कांग्रेस के जो थोड़े बहुत वोट थे उन्होंने हमको ट्रांसफ़र नहीं किया।
ब्राह्मण वोट नहीं आया।
और दूसरी एक और चीज़ का ध्यान में रखना चाहिए कि ये बहुत निराशा में किया गया अलायंस है। पिछले पाँच सालों तक मोदी सरकार की जो नीतियाँ थीं, इन पे जो विरोध था, जिन मुद्दों पे विरोध कर रहे थे ये दोनों, इन्होंने न कोई आंदोलन किया, न कोई जनजागरण किया, न लोगों को मोबिलाइज करने की कोशिश की। हताशा में कि हम दोनों मिल जाएँगे तो इनको रोक देंगे।
हम्म।
तो सबसे बड़ी चुनौती यही है कि ये क्या एक दूसरे को अपने वोट ट्रांसफ़र करा पाएँगे, और दूसरा इनके बीच में एक उत्साह, एक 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 उत्साह ही पैदा करना पड़ेगा, यकीन दिलाना पड़ेगा कि हम बीजेपी को और मोदी को रोक पाने में सक्षम हैं। ये काम होना अभी बाकी है।
ठीक बात। ये जो एरिथमेटिक वाला मामला होता है कि इनके 20 परसेंट और इनके 20 परसेंट मिल जाएँगे, हमारा 40 परसेंट हो जाएगा, जीत जाएँगे हम, वो वो शायद इतनी आसानी से होता नहीं है और, और उसके दो समय भी वो बीत चुका है।
ना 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 ना।
एक चीज़ जो मुझे लगता है अंतर इस बार आया है वो ये है कि दोनों के बीच में जो गठबंधन है इस बार जूनियर सीनियर पार्टनर नहीं है कोई, दोनों ने एकदम बराबरी का गठबंधन किया है बहुत ज़्यादा। और दूसरी जो चीज़ एक अंतर जो दिख रहा है वो ये कि आमतौर पर जब इस तरह के गठबंधन होते हैं तो पार्टियों में एकदम से टूट फूट मच जाती है, भाई अड़तीस सीटों पे अगर लगी लड़ेगी तो बाकी जो अस्सी सीटों में से बयालीस सीटें बचेंगी उन सीटों में तो उनका संगठन होता है नेता होते हैं कार्यकर्ता होते हैं तो वो अचानक से नाराज़ होते हैं जो नाराज़गी होती है।
हम्म हम्म हम्म।
इस तरह का कोई रिजेंटमेंट अभी तक पहली बार मैं अपने मतलब अब तक के जितने भी गठबंधन हम देख रहे हैं उसमें ये पहला एक गठबंधन हुआ है जिसमें कि निचले स्तर पर कार्यकर्ताओं की तरफ़ से उस तरह की नाराज़गी उस तरह की टूट फूट या भागने छोड़ने की कोई प्रक्रिया अचानक से शुरू नहीं हुई और दोनों पार्टियों में नहीं शुरू हुई है। उससे ये लगता है कि कहीं ना कहीं केवल ऊपर के नेतृत्व को नहीं नीचे के लोगों को भी जो कार्यकर्ता है दोनों पार्टियों का उसको इस बात का एहसास है कि ये मसला अस्तित्व से जुड़ा है।
बिल्कुल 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 वही हताशा वही हताशा।
आनंद? हम्म।
दो तीन बातें हैं, बहुत चीज़ें कह दी गई तो मैं उनको दोहराऊँगा नहीं। तो वो तो है कि ट्रांसफ़र वोट ट्रांसफ़र एक दूसरे को करवाना मुख्य चुनौती रहेगी। दो हज़ार सात में भी सतीश मिश्रा जब आए थे तो बसपा तो ट्रांसफ़र करवा दी थी दलित वोट, लेकिन ब्राह्मण वोट कुछ पहले से कुछ ज़्यादा आया था बसपा के पास, जिसमें कि मायावती सफल रही थी और एक मजबूत सरकार बनाने में। आ, वो है, लेकिन ये जो अम्बेडकराइट और लोहियावादी, ये दोनों इसका जो जो कहिए कि आइडियोलॉजिकल जिसको जामा पहनाया जा रहा है वैचारिक ढंग से, तो इसमें भागीदारी का इतिहास रहा है। राम मनोहर लोहिया अंबेडकर कभी मिल नहीं पाए, लेकिन सत्तर के दशक में जो उत्तर प्रदेश में रामस्वरूप वर्मा हुआ करते थे, उन्होंने भागीदारी, कांशी राम बाद में का एक नारा भी था कि जिसकी जैसी संख्या उतनी होगी हिस्सेदारी है क्या, वो कुछ ऐसे हिस्सेदारी ऐसे करके था।
जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी।
लेकिन क्या है कि खासकर हरित क्रांति के बाद जो पिछड़ी जातियों का आर्थिक रूप से जो एम्पावरमेंट हुआ, उसके बाद जो रूरल बिहार हो, रूरल उत्तर प्रदेश हो, रूरल राजस्थान हो, जो भी हिंदी भाषी क्षेत्र हैं, उसमें दलित और जो पिछ ओबीसी हैं वो प्रतिस्पर्धी बन गए। इनफैक्ट कि वो दोनों कॉम्पिटिटर हैं। और तो सामाजिक बेस जो है, जो कास्ट इक्वेशन में है, वो उसमें अभी भी एक तनाव है।
हम्म।
लेकिन जो अस्तित्व को लेकर है और कार्डर को इंथ्यूज करना ऊपरी लेवल पे तो ठीक है, लेकिन कार्डर को जो तत्कालिक मतभेद है उनको भुलाकर पूरी तरह से, खासकर जहां बसपा को सीट नहीं मिली सपा लड़ रही है, जहां सपा को सीट नहीं मिली और दोनों का ज्वाइंट करना वो रहेगा।
हम्म। ठीक बात।
योगेंद्र यादव की एक क्या स्टडी था, उसमें उन्होंने तीन सिनेरियोज दिए थे, तो उसमें दिया था कि जो अगर जैसे पिछले लोकसभा में 0.5 परसेंट कम सीटें कम वोट परसेंटेज था सिर्फ़ एसपी बीएसपी कंबाइंड का बीजेपी से और जो कि विधानसभा चुनाव में 9 प्रतिशत ज़्यादा था अगर एसपी बीएसपी को।
हम्म। कंबाइंड का।
लेकिन इन परसेंटेज को चुनावी नतीजों में बदलने के लिए वोट ट्रांसफ़र तो है ही। या दूसरी चीज़ है कि जो मुस्लिम वोटर है जो मुस्लिम वोटर है वो अब ज़्यादा इनके पीछे जा सकता है क्योंकि उनको लगेगा कि ये जीतने वाली पार्टी ये एक जीतने वाली पार्टी
तो वो एक एडेड फैक्टर हो सकता है।
मुसलमानों का असमंजस ही खत्म हो जाएगा।
हाँ असम क्योंकि पहले जो वो बटा हुआ था कि कौन जीतने वाला है उसको दें अब अब ज्वाइंट आने से वो स्विंग कर सकता है।
हाँ खत्म हो जाएगा। सपा बसपा में हाँ।
दूसरी बात है डबल इनकम्बेंसी।
हम्म।
सेंटर केंद्र की और ये तिरानवे में भी नहीं था।
केंद्र की और राज्य की।
ये तिरानवे में भी डबल इनकम्बेंसी नहीं थी, सेंटर पे बीजेपी नहीं थी।
हम्म।
अब डबल एंटी इनकम्बेंसी हो सकता है बीजेपी को उत्तर प्रदेश में झेलना हो।
जबकि अभी बीजेपी ने बहुत लंबा वक्त नहीं बिताया उत्तर प्रदेश में।
फिर भी डेढ़ साल हो गए हाँ हाँ फिर भी डेढ़ दो साल किसी के प्रति एंटी किसी सरकार के विरुद्ध में एंटी करने के लिए काफ़ी होती है।
लेकिन वो 93 में भी बिताया ज़्यादा टाइम है। एक साल पुरानी कल्याण सिंह की सरकार थी।
फिर भी ये प्रयोग देखने इसमें लालू भी बिहार में सफल नहीं हो पाए थे, जो यादव मुस्लिम कंबाइन तो कर लिए थे लेकिन दलित रामविलास पासवान वगैरह को नहीं साथ ले।
दलित नहीं आया था।
इसमें नीतीश थोड़ा ज़्यादा सफल रहे थे, महादलित फार्मूला उनका है, ओबीसी को हाँ कुर्मी फार्मूला, ये सबको लेकर वो थोड़ा सा इससे ज़्यादा है, लेकिन माइनस या, माइनस यादव।
हम्म। ओबीसी एमबीसी दिव्या आपकी क्या राय है? इसमें एक और छोटी सी चीज़ है जो आनंद ने कही वो बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है कि ये मतलब आइडियोलॉजिकली तो एक ब्लॉक के तौर पे अंबेडकर से लेके लोहिया से लेके सबका एक विज़न के तौर पे रहा है कि इस जितना भी फॉरवर्ड माइनस है वो सब ओबीसी दलित वो सब एक ही ब्लॉक के एक ही अम्ब्रेला के नीचे का हिस्सा है वो सब शूद्री या सब दलित ही है इस तरह से। लेकिन जिस तरह से पॉलिटिक्स ने शेप लिया है पिछले मंडल के बाद और उसके आसपास में उसमें यादव या जो क्रीमी लेयर है ओबीसी का वो वास्तव में वो दलितों के लिए वो ऐसे ही चुनौती बन के खड़ा हुआ है जैसे कि नॉर्मल फॉरवर्ड क्लासेस हैं या जब बाकी सवर्ण जातियाँ हैं। तो उस स्थिति में ये एक चुनौती ये भी होगी कि वो अपने को उनके साथ उसी तरह के एक अपर पेडेस्टल पे जो देखने वाली भूमिका है वो ऑब्वियसली यादवों में भी है क्रीमी लेयर जितने भी हैं उसमें है। तो ये तो चुनौती इन नेताओं को होगी ही। दिव्या आपका अपना क्या आकलन है इस अलायंस को लेकर?
मुझे लगता है एक तो आइडियोलॉजिकली साथ आए हैं, ये ये भ्रम किसी को भी नहीं है। हमारा जो वोटर है वो बहुत ही समझदार है और उस तो वो ये तो क्लियरली देख रहा है कि ना ये लोहिया विचार मतलब ये उस विचारधारा से बना अलायंस नहीं है। इस वक्त जितने भी अलायंस बन रहे हैं।
सब इलेक्शन के मद्देनज़र तो बन ही रहे हैं पर एक वो anti BJP pro BJP narrative के आगे उनकी कोई और आपसी आपसी प्रेम नहीं है। तो कांग्रेस नहीं जुड़ पाई ये कांग्रेस का इसमें नुकसान मान लीजिए जो भी ये सपा बसपा अलायंस में। हम्म। पर सपा बसपा भी सिर्फ़ कोई आपसी प्रेम में नहीं जुड़ी किसी ने सचमुच मायावती ने सचमुच किसी को ना माफ़ किया पचानवे वाली घटना के लिए ना अखिलेश ने सचमुच उनको वो रिस्पेक्ट दिया। ये सब एक राजनीतिक सोची समझी फैसले हैं जो लिए गए हैं।
एग्जिस्टेंशियल एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस है इनकी।
बिल्कुल और दूसरी चीज़ ये मुझे लगता है कि ये मोनोलिथ की तरह अब कोई भी कास्ट या रिलीजन के लोग नहीं वोट कर रहे हैं। हम्म। सारा मुसलमान एक तरीके से नहीं वोट कर रहा है सारा दलित महादलित तो इस वजह से जैसे हम उत्तर प्रदेश में पिछली दो बार सरप्राइज़ हुए हैं इस बार भी हम सरप्राइज़ हुए इसमें कोई बड़ी बात नहीं और वो गणित तो बिल्कुल भी उतना साधारण नहीं है क्योंकि वो सीट हर सीट की लड़ाई हर सीट की लड़ाई होगी कहाँ पे वो वोट कैसे जुड़ते हैं वो एक सिंपल अरिथमेटिक में बीजेपी को झटका ही लगने वाला है मैं इससे बिल्कुल भी इत्तेफाक नहीं रखती हूँ।
हाँ। नहीं तो ठीक बात है। हम अपने कार्यक्रम के अंतिम चरण की तरफ़ आ गए हैं जो कि रिकमेंडेशन का हमारा राउंड होता है तो उसको हम पूरा कर लेते हैं। इसके बाद अपना कार्यक्रम आज समाप्त करेंगे। अनिल जी आपसे शुरू करते हैं। इस हफ़्ते आपका रिकमेंडेशन क्या होगा?
रिसेंटली एक किताब पढ़ी है द लॉटरी ऑफ़ बर्थ इसको लिखा है नमित अरोरा ने। और ये तीन नमित अरोरा अमेरिका में रहते हैं, लेकिन उन्होंने स्टडी किया है तीन हिंदी के चीज़ों को। एक तो ओम प्रकाश वाल्मीकि की आत्मकथा जूठन, दूसरा अजय नावरिया की कुछ कहानियाँ जिनमें जाति का नैरेटिव है, और तीसरा एक और बायोग्राफी है मैं हिजड़ा, किसी हिजड़े की कहानी।
जूठन।
इसके आधार पे वो इंडियन सोसाइटी को एनालाइज करते हैं और बताते हैं कि यहाँ कुछ लोग या कुछ जातियाँ, उनके लोग जो हैं वो जैसे जन्म से ही प्रिविलेज स्थिति में पैदा होते हैं और पूरी ज़िंदगी उनको उनकी तुलना में, दलितों की तुलना में, ट्रांसजेंडर की तुलना में, शूद्रों की तुलना में कम मुश्किलें झेलनी पड़ती हैं। तो वो एक इंटरेस्टिंग किस्म का एनालिसिस है जो भारतीय समाज के बारे में किया गया है, तो मैं उसको रिकमेंड करता हूँ, द लॉटरी ऑफ़ बर्थ.
दिव्या आपका क्या रिकमेंडेशन है?
अनुमति हो तो दो।
हाँ बिल्कुल। दो तीन आपकी इच्छा पे है।
एक तो क्योंकि मैंने अभी काम किया ये पोर्नोग्राफी पे तो उसके लिए कुछ किताबें पढ़ी। उसमें से एक किताब एक महिला लेखक हैं ऋचा कौल पाड़ते।
हम्म।
उन्होंने लिखी है उसका नाम है साइबर सेक्सी। और मेरे लिए वो बहुत नया था क्योंकि वो उन सब लोगों की बात करती हैं जो मर्द नहीं हैं और पॉन देखते हैं। यानी महिलाओं की एलजीबीटी समुदाय की समलैंगिक समुदाय की जो लोग अपने आप को एसेक्सुअल कहते हैं यानी कि जो सेक्स नहीं करना चाहते हैं उनकी। और उनकी पूरी किताब से उनका आर्ग्यूमेंट ये निकल के आता है कि इन सब समुदायों की बात जब हम करें जिनकी जिनकी सेक्सुअल डिज़ायर के बारे में या सेक्सुअल नीड के बारे में कभी चर्चा नहीं होती तो इन लोगों के लिए पॉन एक नया ज़रिया बनता है अपनी डिज़ायर को एक्सप्लोर करने का।
हम्म।
तो मुझे ये एक नई बात लगी एक नया नज़रिया लगा और हो सकता है हम आगे इसकी पड़ताल भी करें।
हम्म।
और कुछ पुराना मैं कहना चाह रही थी बहुत लोगों को जानती हूँ जिन्होंने ये डॉक्यूमेंट्री देखी है फाइनल सोल्यूशन राकेश शर्मा की, और बहुत से लोगों को जानती हूँ जिन्होंने नहीं देखी है। तो जो कोई भी आज पॉडकास्ट सुन रहे हैं और जिन्होंने नहीं देखी, अगर आपको ओरिजिनल मिले तो ये चार घंटे में चार पार्ट्स में बनी थी और ये गुजरात के दंगों के इर्द गिर्द बनाई गई है और इसमें दंगों की ही बात नहीं है, क्यों मैं इसे आज देखने की बात कर रही हूँ, क्योंकि ये उसके बाद के चुनाव की भी बात है, उस वक्त लोगों की सोच को कैसे इन्फ्लुएंस किया जा सकता है उसकी भी बात है, और आगे सोचने के बारे में भी मजबूर करती है। और अभी कोई दंगे नहीं हो रहे, पर मुझे लगता है कि दुर्भाव और भेदभाव और बांटना, ये सब ऐसे मुद्दे हैं जिनसे इस वक्त हम बहुत जूझ रहे हैं, निजी स्तर पे भी और एक साथ एक समाज के तौर पे भी, तो वो देखना अच्छा रहेगा।
ठीक बात। आनंद आपका रिकमेंडेशन
दो पुस्तकें हैं लेकिन विषय एक ही है।
हम्म।
तीस वर्षों का अंतर है दोनों में। तो इस बीच जो है सबसे बड़ी ह्यूमन गैदरिंग प्रयागराज में कुंभ में चल रही है।
हम्म हम्म।
तो कुंभ से ही जुड़ी हुई दो पुस्तकें हैं। एक उन्नीस सौ इक्यानवे में मार्क टली ने किताब लिखी थी no full stops in India.
हम्म।
उसमें उन्होंने कुछ निबंध लिखे थे। उसमें मैं जो 89 में जो कुंभ हुई थी उसमें अंग्रेजी मीडिया का क्या नज़रिया था कुंभ को लेके, तो वो कैसे इसे मतलब उनके हेडलाइंस जैसे Times of India, Hindu, Hindustan Times, इसको उन्होंने स्टडी करके लिखा है कि कैसे उसमें the win of obscurantism over reason और ऐसे करके तो इतने बड़े जो लॉजिस्टिकल एक्सरसाइज है तो वो कोई भी उम्मीद नहीं कर रहा है कि वो फिजिक्स कॉन्फ्रेंस होगा कुंभ में या इंडियन साइंस कांग्रेस होगी। वो एक फेथ का ही समागम है, कुछ लोगों के लिए पिकनिक भी है, कुछ लोगों के लिए पर्यटन भी है। तो लेकिन जब ए,
और मूल रूप से तो वो मेला कहा ही जाता है मेला घूमने के लिए।
मेला ही है तो मेला है तो उन्होंने मार्क टली ने ये अंग्रेजी मीडिया और जब हम बिजनेस स्टैंडर्ड का जो है हरिद्वार में जो कांवरियों पे एक ट्वीट देखते थे, देखा हमने पिछले साल कि इतने लोग हरिद्वार में एकत्रित हुए हैं, इससे पता चलता है भारत में कितने बेरोजगार हैं। तो इस तरह के लोग मीडिया हाउसेज में ट्वीट लिख रहे हैं जिन्हों जो भारत से बिल्कुल कटे हुए हैं, जो बेरोजगारी और तीर्थयात्री को तो इसको तो नित्यानंद मिश्र ने नित्यानंद मिश्र ने कुंभ पे लॉजिस्टिकल एक्सरसाइज पे लिखा है, लॉजिस्टिक्स इसकी 2001 के कुंभ के बाद आ, मेरे ख्याल से गार्डियन ने ए, उस समय के इलाहाबाद के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को वर्ल्ड का ग्रेटेस्ट इवेंट मैनेजर बताया था, क्योंकि इलाहाबाद की उस समय एक समय जनसंख्या जो है साढ़े चार करोड़ चली गई थी।
मेले को जोड़ रहे हैं। सवा तीन करोड़ सवा तीन करोड़।
हाँ, सवा तीन सवा उसमें साढ़े हाँ तो उसमें अब गार्डियन का फिगर गलत हुआ, लेकिन उसने कहा कि एक दिन साढ़े चार करोड़ चली गई थी जनसंख्या, और वो किसी भी मतलब कि धरती धरती के इतिहास में एक ही जगह पर आज तक कभी इतने लोग नहीं हुए।
क्योंकि उस समय हम लोग तो वॉलंटियर थे यूनिवर्सिटी में रहते थे दो हज़ार का जो महाकुंभ था तो उसमें अच्छा। हम्म। दुनिया के किसी भी तो इतने लोग नहीं।
तो उसीलिए तो कहने का मतलब लॉजिस्टिकल एक सिर्फ़ श्रद्धा का नहीं, लॉजिस्टिकल एक्सरसाइज का इवेंट मैनेजमेंट को।
ठीक बात।
तो नित्यानंद मिश्र ने किताब लिखी है ब्लूम्सबरी पे ये कुंभ पर, उसे पढ़ सकते हैं मार्क टली की तीस वर्षों के अंतराल के बाद, ठीक है।
ठीक बात। Uh, मेरा भी दो रिकमेंडेशन है। एक तो प्रिंट पे हिलाल अहमद का जो बाबरी मस्जिद के विवाद से जुड़ा एक आर्टिकल आया है कि किस तरह से इस पूरे 20-25 साल के दौरान डिमोलिशन के बाद से अब तक के बीच में एक बड़े सच को पूरी तरह से भुलाकर कि वहाँ पर एक मस्जिद खड़ी थी, एक स्ट्रक्चर था, एक बिल्डिंग थी, भुलाकर अभी सारी की सारी बात को फोकस कर दिया गया है केवल एक ज़मीन पर और ज़मीन के ऊपर निर्णय देना है। तो उसकी जो टेक्निकलिटी है, उसकी जो लीगैलिटी है, उन सब के ऊपर बहुत अच्छे से हिलाल ने पॉइंट बाय पॉइंट लिखा है। द प्रिंट में ये आर्टिकल है what about Babri Masjid, how land become more important than the mosque in Ayodhya. तो एक ये लेख है, रिकमेंडेशन मैं करूँगा। इसके अलावा अचानक से मेरे दिमाग में आज सुबह ही आया कि चूँकि मैं ये रिपोर्ट पढ़ रहा था दिव्या की जो सेक्स वाली के ऊपर है, पोर्न और इसके रिलेशन के ऊपर, तो इस समय नेटफ्लिक्स पे एक सीरीज़ चल रही है सेक्स एजुकेशन के नाम से। हालाँकि उसमें आपको भारतीय कॉन्टेक्स्ट तो नहीं मिलेगा कोई, और वो अमेरिकन कल्चर से के ऊपर डिपेंड है, अमेरिकन सोसाइटी और उसको रिफ्लेक्ट करता है, लेकिन फिर भी सेक्स एजुकेशन को लेकर जो हमारी हेजिटेशन है, जो हमारे यहाँ एक पूरी की पूरी एक दकियानूसी है, उन सब चीज़ों को समझने के लिए, मतलब वो नुआंसेस वहाँ पे भी सोसाइटी में मौजूद हैं, परिवारों के बीच में मौजूद हैं, लेकिन पेरेंट्स कैसे डील कर रहे हैं बच्चों के साथ, बच्चे कैसे डील कर रहे हैं अपने साथियों के साथ, महिला उनके साथ, उन सब चीज़ों को बहुत अच्छे से एक उसमें दिखाया गया है। तो वो एक दूसरा रिकमेंडेशन मेरा होगा। इसके साथ ही हम अपनी आज की जो चर्चा है इसको रोकेंगे और उससे पहले आप लोगों से एक बार फिर से वही अपील करेंगे कि newslaundry को सब्सक्राइब करें या फिर किसी भी ऐसे मीडिया संस्थान को सब्सक्राइब करें जिसे आप पसंद करते हैं, क्योंकि आपके पसंद से, आपके समर्थन से जो मीडिया खड़ा होगा वो आपकी बात ज़्यादा करेगा और किसी भी तरह के कॉरपोरेशन पॉलिटिक्स के दबाव से भी मुक्त रहेगा। आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया।
शुक्रिया।
newslaundry के सभी पॉडकास्ट टिचर, आईट्यून्स और दूसरे पॉडकास्ट प्लेटफॉर्म पे उपलब्ध हैं। खबरों को विज्ञापन के दबाव से आज़ाद रखें, newslaundry को सब्सक्राइब करें।